Hi everyone, welcome again in KBC KESHAV BHANU CLASSES में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आपको पता है हम रीट लेवल फर्स्ट और सेकंड के लिए मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं। आज हम रीट लेवल सेकंड का जो टॉपिक हमने पढ़ लिया है बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमीका, उसके क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है साहब, तो जुड़े रहिएगा क्वेश्चन के लिए। इसकी जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम पे मिलेंगी, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। पहले जो कुछ क्वेश्चन है पांच छह क्वेश्चन वो आपके रीट में पूछे गए क्वेश्चन हैं। उसके बाद हम कुछ ऐसे क्वेश्चंस करेंगे जो कि इस बार पूछे जा सकते हैं, है नहीं, प्रैक्टिस क्वेश्चन। ठीक है सब ध्यान से देखिएगा, हर टॉपिक आपको, हर क्वेश्चन आपको एक अच्छी चीज सिखा के जरूर जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पे है, पहले आप खुद ट्राई कीजिए सॉल्व करने का, फिर देखिएगा आंसर, क्योंकि पहले तो खुद सॉल्व करना बहुत जरूरी है। क्या कह रहा है, थ्री एक्स प्लस फाइव का whole square is equal to minus sixty x का मान निम्न में से किसके बराबर होगा। तो कुछ बच्चे तो इसको डायरेक्ट फॉर्मूले से भी कर लेते हैं। फॉर्मूला क्या होता है, a plus A minus B का जो होल स्क्वायर होता है वो आता है साहब ए प्लस बी का whole square, A plus B का whole square minus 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 four A B होता है साहब, फोर ए बी होता है। ये फॉर्मूला भी आप याद रख सकते हैं, वैसे मैंने सर्वसमीका में नहीं बताया है, परंतु ये बना सकते हो। ठीक है साहब, तो उसके हिसाब से देखो ये क्या है, ए प्लस बी है, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, तो यहाँ देखो फोर ए बी का मान क्या आएगा, फोर इंटू ए जाएगा थ्री एक्स, बी आएगा फाइव, यानी चार तीन बारह पंचे साठ एक्स, तो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो गया और माइनस फोर ए बी आ गया। ये एक्चुअल में है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी थ्री एक्स माइनस फाइव का होल स्क्वायर, तो direct answer option number B हो गया। ये एक तरीका है पहला, जिनको फॉर्मूले याद रह जाए अच्छी बात है, नहीं याद रहते जो कुछ मेरे जैसे हैं जिनको फॉर्मूले याद नहीं रहते, याद करने के लिए और भी बहुत सारी चीजें है ना, फॉर्मूले कहाँ याद रखें। तो आप ये देखें, आप तो इसका फॉर्मूला तो पता ही है, three x plus five A plus B का होल स्क्वायर, तो क्या होता है ए स्क्वायर यानी थ्री एक्स का whole square plus B square यानी फाइव का whole square plus two A B यानी two into A is three x B is equal to पांच। ठीक है साहब, माइनस सिक्सटी एक्स तो है ही। अब ये रहा थ्री एक्स को, इसको ऐसे ही रखो, थ्री एक्स का होल स्क्वायर प्लस फाइव का होल स्क्वायर, पांच तीन दूनी छह पंजे तीस, प्लस का तीस एक्स माइनस का साठ एक्स, तो ये तो माइनस का तीस एक्स हो गया। अब आप ये देख पा रहे हैं ये जो ए, ए का होल स्क्वायर है, ये प्लस बी का होल स्क्वायर है, माइनस टू ए बी है, यस और नो, अभी चेक किया था टू ए बी कितना होगा, तीन दूनी छह पंजे तीस एक्स, तो ये सीधा सीधा फॉर्मूला बन गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर यानी थ्री एक्स माइनस फाइव का होल स्क्वायर, आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी। तो आप ऐसे भी इस क्वेश्चन को डील कर सकते थे, वैसे भी कर सकते थे, अब अप टू यू है कैसे डील आप करना चाहते हैं। ठीक है सर, क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ बताता हूं। ए प्लस बी का होल स्क्वायर निम्न में से क्या सत्य है इसके लिए, तो हमें पता है ए प्लस बी का whole square equal to A square plus B square plus two A B क्या होता है, ये एक्चुअल में एक सर्वसमीका है। सर्वसमीका क्या होती है, वो समीकरण या वैसा इक्वल टू जिसमें सब मान के लिए वो सेटिस्फाई है। ए और बी के हर मान के लिए ये सेटिस्फाई होगा। ए का मान कुछ भी हो, बी का मान कुछ भी हो, ये चीज सेटिस्फाई जरूर होंगी, वो सर्वसमिका होती है। समीकरण कुछ चुनिंदा के लिए ही क्या होती है, संतुष्ट होती है। तो ये एक सर्वसमिका है, समीकरण नहीं है, दोनों तो हो ही नहीं सकते, दोनों सत्य नहीं। तो option number A will be the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, मैं थोड़ा सा साइड में होता हूँ, एक सेकंड थोड़ी सी स्पेस भी बना लेते हैं। यस, अब क्वेश्चन आपके सामने है कि व्यंजक 27 जो है 27 एक्स क्यूब प्लस सत्ताईस x square y plus nine y square plus y cube, कुछ कट तो नहीं रहा, ऊपर थोड़ा सा कट रहा है, इसको लोगों को थोड़ा इधर ले आते हैं। ये लो सब, भाग देने पर फोर प्लस थ्री एक्स से भाग देने पर प्राप्त गुणनफल एवं शेषफल बराबर होगा। पहले मैं देखूं इस तरह के क्वेश्चन आप पूरा भाग लगा के भी कर सकते हैं, परंतु इसको ऑप्शन से कैसे डील करना है, पूरा भाग लगाने वाला तरीका मैंने थ्योरी में बताया, हम यहाँ ऑप्शन से डील करना सीखेंगे। कैसे साहब, मैंने ये जो गुणा भाग करना है इसको, इसका जो है वो फोर प्लस थ्री एक्स से भाग देने पर गुणनफल या शेषफल ज्ञात करना है। तो मैं देखता हूं यार इसको किससे, यही तो है भागफल, इन भागफल से गुणा करके प्लस शेषफल ऐड करूंगा तो मेरा आंसर ये आना चाहिए। यही तो मतलब होता है। क्या होता है फॉर्मूला? फॉर्मूला ये कहता है कि ये जो भाजक है वो एक्चुअल में, सॉरी ये भाज्य है वो एक्चुअल में क्या है, भाजक। भाजक यानी ये गुणा भागफल, गुणा भागफल प्लस शेषफल होता है, प्लस शेषफल होता है, है ना। तो ये करना ज्यादा आसान है, भाग लगाने में थोड़ा सा समय ज्यादा लगता है। ऑप्शन भी कैंसिल होंगे, देखो कैसे, पहले इसकी और इसकी गुणा करने पर ये आना चाहिए। तो पहला टर्म देखो सत्ताईस एक्स क्यूब है, तो सत्ताईस एक्स क्यूब कैसे आ सकता है कि इसकी किसी थ्री एक्स की गुणा किसी से हो, तो थ्री एक्स की गुणा में पहले वाले से, चलो पीछे से किसी से भी चेक करो, यहां देखता हूं तो थ्री एक्स की गुणा किससे होगी, एक्स स्क्वायर से बनेगा, एक्स स्क्वायर से गुणा करूंगा मैं तब मेरा एक्स क्यूब मिलेगा। और कहीं से मिल सकता है, यहां से नहीं मिल सकता, यहां से भी नहीं मिल सकता। तो इसकी गुणा इससे होंगी तो थ्री एक्स क्यूब आएगा, है ना, परंतु मुझे तो सत्ताईस एक्स क्यूब चाहिए, तो ये ऑप्शन मेरा वैसे ही गलत हो जाता है। और किसी की गुणा से आ ही नहीं रहा ना, देखो और किसी की चार की किसी से करो, किसी से भी करो, नहीं आ रहा। अगला देखूं, अगला देख रहा हूं तो अगला देखो सत्ताईस एक्स स्क्वायर है और इसकी गुणा थ्री एक्स से होंगी तभी एक्स क्यूब मिलेगा, वो आ जाएगा सत्ताईस इंटू तीन इक्यासी एक्स क्यूब, वो भी नहीं चाहिए मुझे, तो केवल सत्ताईस चाहिए, है ना। और प्लस ये भी करूंगा तो एक्स की पावर फाइव वाई उससे भी नहीं बन पाएगा, ठीक है साहब। मान लो यहाँ पे लिखा हुआ होता एक्स क्यूब लिखा हुआ होता, तो हम इसको भी चेक करते कि भाई चार की गुना इससे करें तो भी तो एक्स क्यूब बन सकता है, तो ये ऐसा दिया हुआ नहीं है, परंतु होता तो करते, ये चेक हो गया।
अगला क्वेश्चन देखो, अगला है थ्री एक्स की गुणा किससे हो रही होंगी, एक्स स्क्वायर यानी नाइन एक्स स्क्वायर से गुणा हो रही होंगी, तो नौ तिया सत्ताईस एक्स क्यूब बनेगा साहब। तो ये एक ऑप्शन लग रहा है जो बनने वाला हो सकता है, ठीक है साहब। अगला एक बार और चेक कर लेते हैं, और तो कहीं बन ही नहीं सकता, इसको भी चेक करता हूं तो सत्ताईस एक्स स्क्वायर प्लस सत्ताईस एक्स प्लस इक्कीस एक्स, यहाँ पे इसकी गुना थ्री एक्स से होगी तो इक्यासी एक्स क्यूब आ जाएगा, वो तो है ही नहीं, हमें तो सत्ताईस चाहिए, तो ये भी गलत हो गया। तो आंसर एक ही ऑप्शन बचता है, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरह आप इस क्वेश्चन को बड़ी सेकंड्स में भी कर सकते हैं। भाग लगाना थोड़ा सा लेंथी हो जाएगा, भाग लगने का तरीका मैंने बता रखा है मेथड, परंतु आपको लगाना नहीं है, ऑब्जेक्टिव थोड़ा सोचना है, ठीक है साहब। आई बात समझ में। अब यहाँ पे एक चीज और कर सकते थे, परंतु मैंने आपको बताया था कि जब शेषफल निकालना हो तो इसको जीरो करो, four plus three x is equal to zero करके एक्स की वैल्यू आई माइनस चार बटे तीन। परंतु ये तब करना होता है जब एक ही वेरिएबल हो, यहाँ पे दो दो वेरिएबल आ रहे हैं तो शेषफल निकालना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। आप ज्यादा कंफ्यूजन हो तो इसकी गुणा इससे करिएगा, पूरा का पूरा यही आएगा, प्लस शून्य ऐड करना मतलब वही बात होगी, है ना। तो ये आपका आंसर आ गया, मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है साहब। अगला क्वेश्चन कीजिए, ये भी आपके REET में पूछा गया क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन, क्वेश्चन ये कह रहा है कि भाई साहब a x square plus b x plus c, x में एक सर्वसमीका है तो क्या कंडीशन होगी। ये सर्वसमीका हमें पता है ये द्विघात समीकरण है, परंतु ये सर्वसमीका होनी चाहिए। तो सर्वसमीका क्या कहती है कि x का कुछ भी मान रखो, ये तो बराबर, ये तो संतुष्ट होना ही चाहिए। तो कुछ बच्चे पहला टिक कर आएंगे, परंतु ये तो भाई मूल है इसके, इस समीकरण के मूल है। X is equal to ये रखने से क्या, x की तो कोई भी वैल्यू के लिए ये संतुष्ट होना चाहिए, केवल ये वैल्यू के लिए संतुष्ट थोड़ी होना चाहिए, ये तो कंडीशन ही गलत होगी। दूसरा c is equal to zero, x is equal to zero, अरे x के बारे में तो कुछ बताओ मत आप, x के बारे में कैसे बता सकते हो, आप कह रहे हो सर्वसमीका है तो x पे तो कोई कंडीशन ही नहीं लगती, x की हर वैल्यू के लिए ये सेटिस्फाई होना चाहिए, तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया क्योंकि x की बात हो रही है, ये सही हो गया। A is equal to zero तो ये बन जाएगा जीरो गुना x square, b is equal to zero तो जीरो गुना x plus c is equal to zero is equal to zero. तो x कुछ भी रखो तो वो तो गुणा जीरो से हो जाना है, तो इसका तो पापा कट ही जाना है, तो जीरो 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 से कुछ भी मल्टीप्लाई हो आंसर जीरो ही आना है। तो x की हर वैल्यू के लिए ये संतुष्ट हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, यही option number D will be the right answer. आई बात समझ में? सिंपल क्वेश्चन था, बड़े आराम से आप कर सकते हो। I hope समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन में। उससे पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो यूट्यूब पे KESHAV BHANU CLASSES सर्च कीजिएगा और चैनल, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट जरूर कर दीजिएगा।
इसके अलावा हम टेलीग्राम, फेसबुक, Twitter पे भी हैं। फेसबुक पे भी आप KESHAV BHANU CLASSES सर्च करेंगे, हमारा पेज मिलेगा, प्लीज उसको लाइक कीजिएगा। Twitter पे भी KESHAV BHANU CLASSES नाम से, टेलीग्राम पे अगर ग्रुप ज्वाइन करना चाहें तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, नहीं तो आप REET 2021 by KBC, REET 2021 by KBC, ठीक है साहब, इससे सर्च कीजिएगा, हम आपको मिल जाएंगे। ठीक है साहब, चलो अब करते हैं आगे। ओके गाइस, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा है, फटाफट सॉल्व कीजिए। ओहो, स्क्रीन पे ज्यादा शो हो रहे हैं, ओ रुको रुको साहब, अब शो हो रहा है। ठीक है साहब, तो क्वेश्चन आपके सामने है, सॉल्व कीजिए फटाफट इसको, देखते हैं क्या क्या सॉल्व कर पाते हैं आप या नहीं कर पाते हैं। हर क्वेश्चन को पहले खुद सॉल्व करो, फिर उसके बाद आप देखा करो। ठीक है, चलो थोड़ा सा दिख छोटा रहा है क्या, देखो पढ़ लो पहले ना। X की पावर चार में y की पावर चार में x माइनस चार का भाग देने पर शेषफल व भागफल क्रमशः बचेंगे। तो वैसे तो x की पावर चार और माइनस y की पावर चार का अगर फॉर्मूला याद है तो तो काम बन जाएगा, नहीं भी बने तो भी अपन बना लेंगे। कैसे, देखो ऐसे, वो ऐसे बनाएंगे साहब। देखो अब देखो यहाँ पे x की पावर चार माइनस y की पावर चार गुणा, अब सॉरी ये बनना चाहिए किससे, x की पावर चार माइनस y की पावर माइनस y में भाग देने पर इसका। ठीक है साहब, तो तरीका क्या है, एक तो तरीका क्या है, आप सोचे थोड़ा सा, x की पावर चार माइनस y की पावर चार में भाग देना है x माइनस y का। ठीक है, ये करना है। एक मिनट में थोड़ा सा देख लूं, कट तो नहीं रहा, नहीं कट रहा। ठीक है, अब देखो, अब मैं ये कर सकता हूं, ऊपर इसको क्या मान सकता हूं, इसको ये मान सकता हूं एक्स स्क्वायर का whole square minus Y square का होल स्क्वायर अपॉन में x माइनस वाई तो है ही। ठीक है, इसको और सॉल्व किया जाए तो और सॉल्व करने पर इधर लिख लेता हूं मैं, इसको लिखता हूं और, तो ये a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर यानी a square minus B square यानी x square minus B square और a प्लस बी यानी x square plus Y square. ठीक है साहब, अपॉन में x माइनस वाई तो है ही, ठीक है, भाग देना ही है। अब इसको और आगे सॉल्व करूं तो ये a square minus B square का फॉर्मूला बन गया, तो x upon minus y x plus y और x square plus Y square. ठीक है साहब, अपॉन में x माइनस वाई तो है ही, x माइनस वाई तो है ही। अब देखो x माइनस वाई से x माइनस वाई पूरा पूरा कट गया, इसका मतलब क्या है, शेषफल तो शून्य बचने वाला है, तो ये ऑप्शन तो वैसे भी गलत हो गया है ना। बचा क्या, भाग देने पर ये कट ही जाएगा, तो भाग देने पे बचेगा क्या, x प्लस वाई, यहाँ पे लिख रहा हूं x प्लस वाई गुना x square plus Y square, ये आपका आंसर होगा। अब इसको देने का तरीका भी थोड़ा सा अलग है, अलग, एक सेकेंड यार, हाँ अब शो हो रहा है क्या, थोड़ा सा बीच में ब्लैक आ गया ना। अब इसको देखना पड़ेगा इनमें से कौन सा ऑप्शन ये है। ठीक है साहब, देखो।
पहले मुझे दिख रहा है प्लस प्लस है तो सारे साइन प्लस ही आएंगे, तो माइनस वाला कौन सा है, एक ये माइनस वाला है, इसको तो दो हटा, ठीक है। अब बचा ये और ये, अब देख लो गुणा कर लो यार, x की गुणा इससे करोगे तो क्या आएगा, x की गुणा पूरे से करोगे तो x क्यूब, थोड़ा सा काट लूंगा मैं, थोड़ी सी स्पेस बना ही लेते हैं ना, नहीं तो फिर आनंद वाली बात नहीं है। हमें पता है कि यहाँ तक तो ये आंसर नहीं होने वाला है, तो मैं इसको यहाँ से थोड़ा हटा लेता हूँ, फिर मैं आपको गुणा करके बता दूंगा, ठीक है साहब। चलो गुणा किसकी कर रहे हैं, गुणा हम कर रहे हैं x प्लस वाई की, x square plus y square, ठीक है साहब। X की गुणा पहले पूरे से होंगी, तो x की गुणा इससे होंगी तो x क्यूब आएगा, x की इससे होंगी तो y स्क्वायर x आएगा, प्लस y की गुणा इससे पूरी होंगी तो x स्क्वायर y आएगा प्लस y क्यूब आएगा, ये आना चाहिए। तो x cube plus x square y, x square plus y, x y square, x y square plus y cube, यही होगा। इसमें तो y क्यूब आ रहा है, y क्यूब तो हो ही नहीं सकता, चौथा हम पहले ही ऑलरेडी गलत कर गए हैं, तो option number first will be the right answer. तो हमेशा फॉर्मूला लगा के, भाग लगा के करना नहीं एक होशियारी होती है, उसको मत किया करें, प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो जाएंगी। इसीलिए मैं कहता हूं आपको थोड़ा सा माइंड ओपन रखें, क्वेश्चन आपसे पूछे ही ऐसे जाते हैं कि जो ऑब्जेक्टिव से हो जाए, ऐसा कौन करवाएगा कि आपको सब्जेक्टिव करवाना है, उसको आपका माइंड चेक करना है, ना कि आपकी आप कितने देर से लिख रहे हो, ऐसे नहीं है ना। थोड़ा सा माइंड चेक करो तभी आप कंपटीशन में आगे जा पाओगे। चलो साहब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब हमारे पास स्पेस ही स्पेस हो जाएगा, थोड़ा सा <coughs> इसको काट देते हैं ना। चलो आगे चलो, क्वेश्चन नंबर बहुपद की घात। अब देखो सिक्स एक्स की power five plus three x square plus two x minus two की घात, इस बहुपद की घात क्या होती है, हाईएस्ट पावर। हाईएस्ट पावर यहाँ पे देखो x की पावर हाईएस्ट पावर क्या है, पांच है, तो पांच इसकी घात हो जाएंगी, तो बहुपद की घात क्या हो जाएंगी, पांच, ऑप्शन नंबर डी। बहुपद की घात क्या होती है, x या y या फिर जो भी चर राशि उसकी हाईएस्ट पावर, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी। बहुपद p x x cube minus x plus three में x माइनस थ्री का भाग देने पर प्राप्त शेषफल होगा। प्राप्त शेषफल कट गया क्या, थोड़ा सा पिछला भी क्वेश्चन कट गया होगा ना, कोई बात नहीं, मैं इसको थोड़ा सा आपको हटा देता हूँ। पिछले में घात पूछी गई थी, इसमें आपके सामने है शेषफल बताना है आपको, शेषफल बताना है, ठीक है साहब, शेषफल बताना है। ये लो मैं थोड़ा सा ऐसे करके फिर आपके लिए लिया है। तो देखो मैंने अब आपको कहा था ना कि एक ही राशि हो, एक ही चर राशि एक्स एक्स में बात हो रही है, एक्स माइनस तीन से भाग देने पर शेषफल कितना बचेगा, तो आपको सिंपल क्या करना है, एक्स माइनस थ्री को करो जीरो के इक्वल, किसके इक्वल, जीरो के इक्वल। इस भाई साहब को करो जीरो के इक्वल, यानी एक्स माइनस थ्री को जीरो किया तो यहां से एक्स की वैल्यू क्या आ गई, तीन आ गई। ये तीन रख दो इसके अंदर, तो तीन का क्यूब माइनस तीन प्लस तीन, तो प्लस तीन माइनस तीन गया, तीन का क्यूब क्या होगा, सत्ताईस। यही आपका शेषफल बच जाएगा सत्ताईस will be the right answer of this question. Option number A will be the right answer of this question. आई बात समझ में? इस तरह आपको डील करना है। आई होप समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखो, योग से है तो योग से लिए आपको क्या करना है, समान समान पद जोड़ दो, असमान को हटा दो। ये प्लस करना है तो इन सब में लगाओ प्लस, ठीक है साहब, बीच में से हटा दूंगा मैं, ये लो साहब, ये लो, इनको हटाओ, है ना, इसको हटाओ और इस ब्रैकेट को भी हटाओ। चलो अब प्लस करना है तो ए बी और माइनस ए बी, ये तो दोनों जुड़ेंगे नहीं, ये तो माइनस है तो ये तो पूरा जीरो हो गया, इसको ठीक है। Minus B C plus B C तो ये भी जीरो हो गया, minus C A plus C A ये भी जीरो हो गया, तो आंसर तो इसका तो जीरो आ गया। हमने एक सेकंड में ही सॉल्व कर लिया कि इसका आंसर तो जीरो है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन अगेन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, थोड़ा सा समझदारी से करना ये क्वेश्चन। मैंने कहा था थ्योरी में पढ़ाया था, थ्योरी एक बार प्लीज देख लो यार, आप थ्योरी वाली क्लास देख लोगे ना तो ये काम बड़े आसान हो जाएंगे। मैंने कहा सत्ताईस ए बी को दो बटे सात ए बी को A square minus three A B से गुणा करने पर प्राप्त, अच्छा भाग नहीं देना यहाँ तो गुणा करनी है, तो गुणा तो और ही आसान है, दो बटे सात ए बी तो करना है A square minus three B cube plus two, तो पहले ये गुणा इससे होंगी तो टू बटे सात ए की स्क्वायर और ए, तो ए की पावर टोटल क्या होगी तीन गुना बी, है ना, माइनस, देखो जो होता है जब ए गुना ए हुआ तो ए स्क्वायर कैसे आया, आधार सेम होते हैं तो पावरें जुड़ जाती है, ठीक है साहब। चलो अब इसकी गुणा इससे करोगे तो दो बटे सात की गुणा कर दीजिए, माइनस तो आ गया तीन बटे दो से, पहली बात तो पहले तो कांस्टेंट कांस्टेंट की गुणा कर दो, ए ए ए की है, बी की पावर क्या हो जाएगी, एक यहाँ है तीन यहाँ है चार, बी की पावर चार, ये आंसर होगा। दो से दो काट दो और यहाँ पे दो बटे सात था ये, ठीक है, तो दो बटे सात ए क्यूब बी, दो बटे सात ए क्यूब बी, ये रहा एक ऑप्शन और यही एक आंसर है, option number B will be the your right answer. तो एक तो ऑप्शन सी भी हो सकता था, परंतु कर लिया हमने पूरा। माइनस तीन बटे सात भी आप देख सकते हैं, तीन बटे सात ए बी की पावर चार, सिंपल गुणा थी, आराम से कर सकते थे। क्वेश्चन इसमें ज्यादा इतना डिफिकल्ट नहीं आएगा, आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं, बस छोटी मोटी जो गलतियां हैं वो ना दोहरा दें, वो दोहराने से काम बिगड़ जाता है। अगला क्वेश्चन देखो, इन दोनों का गुणनफल क्या होगा। अब गुणनफल देखते ही गुणा नहीं ठोकनी, यहां मुझे एकदम सर्वसमिका दिख रही है, सर्वसमिका का क्वेश्चन है, यहाँ a प्लस बी है, यहाँ a माइनस बी है, तो फॉर्मूला क्या होता है a square minus B square. तो यहाँ इन दोनों का स्क्वायर क्या होगा, a का मान x बाई टू है, b का मान थ्री वाई है, तो a का स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर अपॉन फोर और b का मान b स्क्वायर यानी थ्री वाई का स्क्वायर यानी नाइन वाई स्क्वायर। तो option number A will be the right answer. आप इंडिविजुअल गुणा भी करके देखोगे ना तो भी आपका आंसर यही आने वाला है, ठीक है साहब, आई बात समझ में। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा भाषा का क्वेश्चन दिया हुआ है, परंतु मैं उम्मीद कर रहा हूं आप आराम से कर ले जाएंगे। थोड़ा सा कट भी रहा है तो कटने का सॉल्यूशन करते हैं, एक सेकेंड।
ये साहब अब आपको दिख रहा होगा पूरा, हाँ साहब अब पूरा दिख रहा है, ऑप्शन देख लीजिएगा आपके सामने है। सॉल्व करते हैं। एक व्यक्ति ने बैंक में x minus y plus z रुपए जमा कराए, इस पर उसे क्या मिला, इतना ब्याज मिल गया, two x plus three y minus z रुपए का ब्याज मिला। इसमें से उसने three x plus two y minus three z रुपए उसने दान कर दिए, तो कितना बचा? तो भाई साहब उसको बैंक ने कितने दिए, बैंक ने जितने दिए उसको देखते हैं। तो बैंक से उसको मिले x minus y plus z, मूलधन तो मिलेगा ही मिलेगा ना, ब्याज मिलता है वो तो मूलधन के साथ मिलता है, तो साथ में इसको क्या मिल गए, two x plus three y minus z, ठीक है। अब इसमें से आप पहले इनको जोड़ लीजिए, है ना, तो x प्लस टू एक्स कितना हो गया, three x y plus three y, देखो समान पद ही जुड़ते हैं, टू एक्स और थ्री वाई को नहीं जोड़ सकते आप, है ना, तो minus y plus three y यानी प्लस का टू वाई, और जेड के साथ तो माइनस जेड खत्म हो गया, इतना रुपए उसको मिला, ठीक है साहब। इसमें से उसने इतना खर्च कर दिया, तो इसमें इसमें से इसको घटा दूंगा तो वही बचेगा, तो three x plus two y में से आपको घटाना है three x plus two y minus three z, ठीक है साहब। अब कुछ कर तो नहीं रहा, एक सेकेंड, हाँ नहीं है, ठीक है। अब देखो, अब इसको पहले माइनस को खोलो, तो ये आया three x plus two y, तो इसको वैसे का वैसा, माइनस की गुणा अंदर होंगी तो माइनस थ्री एक्स, माइनस की गुणा प्लस से हुई तो माइनस टू वाई, माइनस की माइनस से हुई तो प्लस हो गया थ्री जेड ना, है ना। ये गलती बहुत बार कर देते हैं, सीधा सीधा उतार देते हैं, गलती मत करना, ये माइनस का प्लस हो जाएगा, क्योंकि हमें पता है प्लस गुना माइनस क्या होता है, माइनस होता है, माइनस गुना माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस गुना प्लस प्लस हो जाएगा, मतलब चिन्ह अगर समान है तो आपका साइन आता है प्लस, अगर चिन्ह उल्टे पुल्टे हैं, विपरीत है, तो आंसर क्या आता है, माइनस में, ठीक है। चलो three x plus three x से माइनस थ्री एक्स गया, प्लस टू वाई से माइनस टू वाई गया, थ्री जेड रुपए उसके पास बच गए, तो अंतिम में बचेंगे कितने, three z, option number C will be the right answer. तो कितना आसान क्वेश्चन था, भाषा के रूप में भी दे देना तो गलत मत करना मेरे भाई, गलत मत करना, समझ जाना, हर क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है, है ना। तो यहाँ पे हम कुछ क्वेश्चन और करेंगे, अभी टेंशन मत लो, परंतु जो असली मजा है वो मिक्स क्वेश्चन में आने वाला है। तो सिलेबस हम 10-11 तक खत्म करने के बाद आपको मिक्स क्वेश्चन देने वाले हैं, तो जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। क्लास अच्छी लग रही है तो एक लाइक तो आपका बनता है मेरे दोस्त, लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी आपको क्लास, ठीक है सर। तो ओके गाइस, आगे के कुछ क्वेश्चंस आपके सामने हैं, फटाफट सॉल्व कीजिएगा इनको, करते हैं अभी। देखो क्या क्वेश्चन है, क्वेश्चन कह रहा है भाई जी, क्या कह रहा है, एटीन ए क्यूब, ओहो एटीन ए क्यूब थोड़ा सा बारी करते हैं, eighteen a cube minus plus twenty a b square और इसमें इसमें थ्री ए माइनस बी का भाग देने पर भागफल व शेषफल निकालना। तो देखो अगेन मैं तो वही करूंगा, ऑप्शन से चेक करने का ट्राई करेंगे, इसकी गुना इससे करें, सॉरी इसकी गुना ऑप्शन से करें और प्लस शेषफल कर दें तो हमारा आंसर ये आना चाहिए, ठीक है सर। एक टर्म को पकड़ लो, किसी एक टर्म को पकड़ लो, मैं ए क्यूब को पकड़ रहा हूं, एटीन ए क्यूब आना चाहिए। एटीन ए क्यूब किससे आएगा, थ्री ए की गुणा किसी ए स्क्वायर वाले से होंगी, बी की गुणा किसी से भी होंगी वो तो फिर बी वाला टर्म दे देगा, है ना। तो ए की गुणा ए स्क्वायर, यहाँ पे ए स्क्वायर केवल यही दिख रहा है, तो तीन छिंग अट्ठारह ए क्यूब, यानी ये हो सकता है, ठीक है, होल्ड पे रखो इसको, ठीक है। अगला देखो सेवन ए स्क्वायर, बाकी तो कोई है नहीं ए स्क्वायर वाला, सब में बी आ रहा है, यहाँ इक्कीस आ जाएगा तो ये गलत, ये भी इक्कीस आ जाएगा, ये भी गलत, ये और ये आपके सामने दो ऑप्शन बन गए। अब दो ऑप्शन बन गए तो आपके लिए बहुत ही फायदा है, दो तो ऑप्शन गलत हो ही गए, ठीक है साहब। दूसरा देखो, अब अगला ये देखो कि यार इन दोनों में अलग क्या है, तो मैं देख रहा हूं six a square, six a square, nine a b, nine a b, five b square, five b square. Option में अलग क्या है, जीरो और जीरो, या यहाँ पे ए है, ठीक है। शेषफल में आपका अलग है, तो शेषफल आप कैसे निकाल सकते हो, एक काम करो भाई साहब, तो आप शेषफल के लिए क्या लगा सकते हैं, वही मेथड जो मैंने आपको बताया था। क्या यहाँ पे आप देखो दोनों, ये तो दो सेम है, पर शेषफल यहाँ ए है यहाँ जीरो है, तो देखो आप क्या करें, थ्री ए माइनस बी को जीरो करो, यहाँ से three a is equal to क्या आया, बी आया, तो बी के जगह क्या रख दें, थ्री ए रख दें, इस ऑप्शन में रख दो, इस आ, में रखो, वही तो आपका शेषफल होगा। तो देखता हूं मैं अठारह ए क्यूब, तो अठारह ए क्यूब ही रहने वाला है, ठीक है साहब। थोड़ी सी जगह बनाई जाए क्या, जगह बना लेते हैं ना, इसमें यहाँ पे बना लेते हैं जगह, तो बहुत ज्यादा जरूरी है, है ना। KESHAV BHANU CLASSES आपका जरूर साथी रहेगा, परंतु जगह चाहिए। एटीन ए क्यूब, ठीक है साहब, इक्कीस ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर रहने दो, बी की जगह क्या रख दो, थ्री ए रख दो, बी की जगह क्या रख रहे हैं, थ्री ए, ठीक है, प्लस सिक्स इंटू ए तो है ही, बी स्क्वायर यानी थ्री ए का स्क्वायर कितना आएगा, नाइन ए स्क्वायर, ठीक है, माइनस फाइव बी क्यूब यानी थ्री ए का क्यूब यानी तीन का क्यूब सत्ताईस और ए का ए क्यूब, ठीक है। सोल्व करो, ये एटीन ए क्यूब ही रहेगा, ये कितना हो जाएगा, इक्कीस इंटू तीन कितना हो गया, छह तीन और छह, इक्कीस ए क्यूब, दो और एक तीन की पावर होगी, प्लस छह निम चौपन ए क्यूब और माइनस ये कितना आ गया, सात पंजे पैंतीस और सौ, एक सौ पैंतीस ए क्यूब। तो सब में ए क्यूब ऑप्शन कॉमन आ रहा है, तो देखो कितना आ रहा है ए क्यूब, ए क्यूब गुना सब में ए क्यूब है तो अठारह प्लस तिरसठ प्लस चौपन माइनस एक सौ पैंतीस। तो 18 और चौपन कितने हो गए, 18 और तिरसठ, सत्तर, अस्सी, इक्यासी, इक्यासी और चौपन एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस में से ये गया तो ये तो जीरो आ गया, जीरो गुना एक क्यू तो जीरो ही होगा। आपका शेषफल जीरो आ गया है ना, ए क्यूब इंटू जीरो करोगे तो शेषफल तो हमारा जीरो आना ही है, है ना, तो जीरो शेषफल वाला आंसर होगा, तो ये आपका आंसर नहीं होगा, ए शेषफल नहीं आएगा, शेषफल आएगा जीरो, तो option number A will be the right answer. तो इस तरह आप बिना भाग दिए सॉल्व कर सकते हैं। अपने आप में थोड़ा सा ओपन करिए माइंड, है ना, ताकि आपका समय बच सके, क्योंकि भाग में कहीं ना कहीं एक छोटी भी गलती आपको ले बैठेंगी, ठीक है साहब। और भाग फिर भी आप चाहें तो मुझे कमेंट करके बताएं कि सर भाग वाला बताएं तो मैं आपको बताऊंगा। वैसे मैंने मेथड भाग वाला करा रखा है, आप जाके थ्योरी में देख सकते हैं, ठीक है साहब। फिर भी कमेंट करोगे तो बता देंगे, कोई टेंशन नहीं। अगला क्वेश्चन ये आपको कमेंट करके बताना है, दो क्वेश्चन एक जैसे हैं, एक ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर आपको कमेंट करना है, मैं क्वेश्चन बताऊंगा भी नहीं, आपको आंसर देना है इसका, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन मैं कराता हूं। इसमें बहुपद में x माइनस वन से भाग देने पर शेषफल क्या मिलेगा। शेषफल के लिए इसको क्या कर दो, जीरो के इक्वल कर दो, x की वैल्यू क्या आई, वन आई, इसको इसमें पुट कर दो, वही शेषफल आएगा, एक की पावर चार एक, एक की पावर तीन एक, minus three plus three plus एक, तो माइनस थ्री प्लस थ्री तो गया, एक दो तीन, तीन आंसर आ जाएगा, ठीक है साहब। आई होप समझ में आ गया होगा, सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे। आज का लास्ट क्वेश्चन लेते हैं, इसके बाद इस टॉपिक को फिनिश करते हैं। मिक्स क्वेश्चन जब करेंगे ना तब इस टॉपिक से और भी बहुत ज्यादा क्वेश्चन हम लेने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं लास्ट क्वेश्चन। अगर आपको दो एक जैसी चीजें दिखें, बीच में एक बार प्लस हो और एक बार माइनस हो, तो माइंड में आना चाहिए ए प्लस बी और ए माइनस बी का formula, that is A square minus B square. तो यहाँ ए एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर क्या हो जाएगा, एक्स की पावर चार, और बी तीन बटे पांच है तो इसका स्क्वायर यानी नौ बटे पच्चीस। तो option number B will be the right answer, x की पावर चार माइनस नौ बटे पच्चीस इसका आंसर हो जाएगा। तो ये एक सर्वसमिका का क्वेश्चन था, ठीक है। बेसिकली जो सर्वसमिका है वो अगले टॉपिक में बड़ी काम आने वाली, जिसका नाम है गुणनखंड, है ना, उसमें आपके काम आएंगी, तो उसमें हम सर्वसमिका और देखेंगे। ऐसा कोई पर्टिकुलर टॉपिक नहीं है सर्वसमिका से, उससे ही क्वेश्चन आए, उससे जो क्वेश्चन आएंगे वो आपको दिखा दिए, इस तरह के आएंगे आएंगे, ठीक है साहब। तो ये था आपके लिए आज की क्लास, आई होप आपको पसंद आई होंगी। REET के लिए तैयारी कर रहे हैं, फर्स्ट ग्रेड के लिए करा रहे हैं, राजस्थान के किसी भी एग्जाम के लिए कर रहे हैं, तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। टेलीग्राम पे अगर हमारा ग्रुप ज्वाइन करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर REET 2021 by kbc search कीजिएगा, हम आपको मिल जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूं नए लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद, जय भारत।